इस्राइल ने कहा है कि हिजबुल्ला ने आज पाच्वी बार एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया है गाजा पर चल रहा है इस्राइल की बंबारे के बीच अचानक युद का एपिसेंटर लिबनान की तरफ मूर चुका है अगले 24 घंटे में हालात इतने खतरनाक होने जा रहे हैं कि अमेरिका से लेकर रूस तक इस युद में शामिल हो सकते क्योंकि हिजबुल्ला ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसका ओर्डर सीधा तेरांस से आ रहा है पंद्रह अक्टूबर दो हजार देज हिस्बुल्ला एक के बादे कई मिसाइल फायर करता है पहला हमला टावर ओड़ गया दूसरा हमला रेडार तबाव हो गया तीसरा हमला एक और अड़्डा तहस नहस हो गया यह जगह है लेबनन और एज्रैल के बॉर्डर पर शीबा फार्म्स का इलाखा दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर स्में से यह और यहां बने है इज्रैल के पांच बहुत ही खतरनाक अड़े यह जगह गोलान की पहाड़ीयों के उत्तर में है और यहां पहाड़ों की उचाई 500 मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाखा और यहीं से अठाक लांच किया गया इस ग्रैफिक से समझ सकते हैं इस इलाखे की टोपोग्राफिय कौन कहां मौजूद है कौन सा इलाखा किसके पास है? अब यहाँ क्या हुआ? बहुत गोर से देखेगा यहाँ लेबनन के इलाखे में हिजबुला का पूरा कंट्रोल है और उसने निकाले तीन बहुत ही खतरनाक एंटे टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट रॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुला ने तीन तरह के अंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइलें इस्तेमाल की यह हैं कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है यह रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देलाविया तैयार कर चुका है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुला के पास है दूसरी है बीजियम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल रेंज है सारे 3 किलोमीटर यह अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तैयार कर रहा है और इसने हिजबुला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉनकोर्स रेंज 4 किलोमीटर यह भी रूस ने बनाई है और अब इरान में यह तोसान नाम से तयार की जा रही है तीनो मिसाइल बहुत ही खातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अर्टे उड़ाए है उससे यह बात साबित हो जाती है इस भुला का दावा है कि उसने यह हमला लेबनन में इसरेल के हमले के जबाब में किया इसरेल के हमले में एक पत्रकार की मौत होई है जबकि कई घायल होए है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ पत्रकार घायल हालत में है और पास ही एक गाड़ी जल रही है इस्राइल पर इस हमले का आरूप लगा है अब लेबनन में इस मॉर्डर को लेकर इस्राइल को लेकर बहुत गुसा फैल चुका है इस्राइल के खिलाब बेरूत में लगातार प्रदर्शन हो रहे है इसी को देखते हुए अब भेजबुल्ला ने क्या किया है वो बहुत गोर से देखिएगा सबसे पहले इस्राइल का अडड़ा नमबरे शतुला इलाके में बने इस अड़्डे पर हिजबुल्ला ने किया पहला हमला इस्राइल ने कॉरनेट मिसाइल से अटैक किया जो सीधा जाकर इस्राइल का एक टावर उड़ा देती है हेजबुला की ये रेंज देखकर इस्रेल के कैम्ट में खलबली सी मच गई क्योंकि निशाना भी बिल्कुल सटीक लगा और टावर पूरी तरह से दबाह हो गया इसके बार टार्गिट बना इस्रेल का अड़ा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुला ने किया दूसरा हमडा इस बार हेजबुला ने वीजियम सेवेंटीवन टो एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सखी है कि इसने ठीक रेडाय स्टेशन को तबाह किया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बार टार्गिट बना इस्रेल का अड़ा नमबर थी ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहां हेजबुला ने किया तीसरा हमला इस बार हेजबुला ने कॉंकर्स एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़ेट मिसाइल भी इस्रेल के एक ठिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांचवे अड़े पर भी हेजबुला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अड़ेटों का हुआ है हजबुला का दावा है कि इन हमलों में इस्रेल को भारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैमिक दिमारे गए है समझ लीजे कि इस वक इस्रेल और लेबनन के बॉर्ड़र पर आग लगी हुई है और ये सब कब युद को दस गुना भड़का सकते है इसके बारे में दुनिया में सिर्फ चार लोग जानते है पहले हैं इस्रेल के प्रधान मंत्री बैन्यमिन नीतन याहू तूसरे हैं इरान के राजशबती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राजशबती जो बाइटर और चौते हैं यूरॉप से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के राजशबती व्लाद में रखोते है लेकिन इस वक्त सबसे ज़ादा एक्टिव एरान है एरान के विदेश मंत्री हुसाइन अमीर अब्दॉल्ला हिया ने कहा है कि अगर इसराइल ने खाज़ा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉल्ला ने ऐसी तयारी की हुई है कि इसराइल में जलजला आजाएगा दर इसराइल अलेई है शहरवन्दान वे गेर निजामियान दर गज़ज फूरन मतवग्गिफ शबदॉद इरान के विदेश मंत्रे ने 48 घंटे में वो कर दिखाया है जिसका तेल अवीब से लेकर वशिंटन डीसी तक खौफ फैला हुआ है इसराइल को लेकर इरान की वार डिप्लोमेसी इस सुक्त युद्ध के कई फ्रंट खोल चुकी है सुदी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान से इरान के राश्रोपती इब्राहिम रईसी की बादचीत के बाद 48 घंटे में इरान की विदेश मंत्री ने इराक का दोरा किया वहां के राश्रपती से मिले इरान की विदेश मंत्री ने सीरिया जाकर वहां के राश्रपती से मुलाखात की हुसायन अमीर अब्दुल्ला हियां फिर लिबनन गए और हेजबुला की लीडर्शिप से मिले इसके बाद वो कतर है और वहां की विदेश मंत्री से मीटिंग करने के बाद हमाज की लीडर्शिप याने इसमाईल हानिया से मुलाखाग की सवाल है कि क्या 48 घंटे के अंदर इरान और इस्रेल के बीच बड़े युद्ध की तयारी हो चुकी है इस्रेल ने भी लेबनन बॉडर पर हमले का वीडियो जारी करके बताया है कि वो हिजबॉल्ला को चोड़े का नहीं लेकिन अपनी ताकत दिखाने के लिए हिजबॉल्ला ने अपने वीडियो वायरल करने शुरू कर दिये हैं हिस्बुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इसराइल पर हमले के लिए तैयार है इस वीडियो में हिस्बुल्ला का मेसिज साफ है कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इसराइल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हिस्बुल्ला का मिलीशिया कमांडो अपरीशन की तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हिस्बुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और इसराइल की सेना भागती हुई नजर आएगी इस भुल्ला ने बहुत साफ साफ शब्दों में कह दिया है कि वो इस्राइल पर हमला कर देगा अगर इस्राइल की सेना फिलिस्तीन के खाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इस्राइल पर चड़ाई कर देगा इस्राइल और लेबनन के बीच करीब 130 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है और यहां सेयुक्त राष्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस सुवक्त इस्राइल को गाजा से ज्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इस्राइल गाजा में घुसा तो हिजबुल्ला उत्तर की तरफ से इस्राइल पर हमला बोल दीगा Hezbollah fighters fired an anti-tank missile towards Israeli troops. There was a short battle and the situation eventually calmed down. Afterwards Hezbollah sent drones into Israel and also fired surface-to-air missiles against an Israeli aircraft. All of those two attempts were successfully intercepted by the IDF but the situation on the northern border remains very tense and we are monitoring the activities of Hezbollah very closely with additional enhanced capabilities in the north prepared for any eventuality that may happen. दक्षन लेबनन और उत्तरे इस्राइल के बीच जो बॉर्डर है वहां तनाव बहुत ज़्यादा है यहां अफरात अफरी के बीच खामोशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है इसलिए यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुंच सकता है यहां तैनाद संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरेल की सेना ने अपना गोला बारूत तयार रखा हुआ है तोपों से जो गोले फायर किये जाएंगे वो पहले से ही रेडी मोड पर रखे गए है इसरेल की रेजर्ब फोर्स भी आसपास के इलाखों में तैनाद की जा रही है ये हम भी गाड़िया है जो लगातार यहां तक पॉज पहुचाने में लगी हुई है 2006 के बाद इस बॉर्डर पर इससे जादा तनाव नहीं देखा गया और अब हिजबुल्ला की वानिंग के बाद सब की नजर इरान पर भी है और उसके एक दोस्त सीरिया पर भी है इस्राइल के गोलान की पहड़ियों पर भी टैंक पहुचा दिये गए हैं ये जगए सीरिया का हिस्सा था लेकिन 1967 में युद्ध के बाद इस्राइल ने सीरिया के इस हिससे को अपने में मिला लिया और तभी से ये इसरेल के कंट्रोल में है देखा जाए तो इस वक्त पूरे पश्यमेश्या में युद्ध की चंगारी पहुंच चुकी है इसरेल से लेकर घाजा और घाजा से निकली गया आग अब लेबनन पहुंच चुकी है चंगारी, सीरिया और इरान में भी नजर आ रही है